Hello दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishwakarma centre पे। आज की वीडियो में I T I supplementary exam, E D and practical sessionals और जो सी बी टी एग्ज़ाम का जो डेट एक्सटेंड हुआ है उसके रिगार्डिंग ये नोटिस जारी किया गया है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अब सी बी टी एग्ज़ाम कब से होगा और ई डी प्रैक्टिकल्स के एग्जामिनेशंस की बात इसमें की गई है तो वो कब होगा, और जिनका सेशनल्स और अटेंडेंस फॉर्मेटिव असेसमेंट वगैरह भी अपलोड नहीं हुआ था, जिनका नाम विजिबल नहीं हुआ था, तो उसके रिगार्डिंग ये लेटर जारी किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं। तो जैसा कि आप ये देख पा रहे होंगे, ये लेटर डी जी टी के द्वारा ही जारी किया गया है और जो ये लेटर है आपका अठारह नवंबर दो हज़ार बाईस को ही जारी किया गया है। और जब आप यहाँ सब्जेक्ट्स में देखेंगे तो देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट में भी बात किया गया है All India Trade Test A I T T supplementary November दो हज़ार बाईस C B T examinations for supplementary trainees of annual system and semester system. तो यानी कि अभी जो आपका A I T T supplementary examination जो होने थे नवंबर में सी बी टी, तो सप्लीमेंट्री ट्रेनीज के लिए जैसे कि जो एनुअल सिस्टम और सेमेस्टर सिस्टम दोनों के लिए यहाँ पे बात किया गया था। तो लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बहुत सारे रिक्वेस्ट रिसीव हुए थे डी जी टी को कि डेट को लेकर के और ई डी प्रैक्टिकल्स और सेशनल्स के लिए कुछ लोग का नाम यहाँ पे नहीं शो हो रहा था, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ डी जी टी की तरफ से ये फैसला लिया गया। तो देखिए जो फॉर्मेटिव असेसमेंट थे और अटेंडेंस वगैरह का जो भी बात की गई थी, तो देखिए जो अठारह, उन्नीस एंड बीस के सेशन के थे और इक्कीस सेशन के थे और सेमेस्टर सिस्टम दो जो दो हज़ार चौदह से दो हज़ार सत्रह के बच्चे थे, तो वो चाहे उनका one year I T I trade course हो या two year I T I trade course हो या six month I T I trade course हो, तो उनके देखिए formative assessment, attendance, examination fee और sessional attendance examination fee semester के बच्चे हों या तो फिर एनुअल्स के बच्चे हों, दोनों के लिए बात किया गया है। और देखिए यहाँ पे सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशंस जैसे कुछ लोग का नाम नहीं शो हो रहा था, तो क्या हुआ था कि पिछले बार जो सी बी टी एग्ज़ाम नहीं दिए, मतलब विदाउट एग्जामिनेशन फ़ी पेमेंट किए वो सी बी टी एग्ज़ाम दिए थे, तो उसके रिगार्डिंग अभी उनका सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन लिस्ट में नाम शो नहीं हो रहा है। तो देखिए उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे बात किया गया है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जैसे C B T fees is equal to C B T fee current examination plus pending C B T fees. तो यहाँ पे इसका मतलब ये किया गया है कि जो आपका पहले का रिमेनिंग फीस है C B T examination fees वो और प्लस अभी का दोनों को जोड़ करके आपको पेमेंट करना होगा। और फिर देखिए यहाँ पे यहाँ पे एक ई डी प्रैक्टिकल्स के लिए भी बात किया गया है, उसका एग्जामिनेशन कम होगा। It is further inform that I T Is can start filling eligibility for trainees who are willing to appear in practical E Ds for following session. तो देखिए ये जो सेशन है इनके ईडी प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन के लिए भी डी जी टी बात कर दिया गया है, वो तो स्टेट लेवल कंडक्ट करवाती है स्टेट, तो फॉर्म फिलिंग के लिए बोल दिया गया है कि अठारह उन्नीस बीस इक्कीस के बच्चे जो हों और सेमेस्टर सिस्टम चौदह सत्रह वाले बच्चे हों, उनका एग्जामिनेशन फ़ी डाटा कलेक्ट करने के लिए बोल दिया गया है। और देखिए यहाँ पे उनके एग्जामिनेशन के लिए डेट की भी बात किया गया है। State directorate can collect fees for practical and E D examination. तो स्टेट डायरेक्टरेट को बोला गया है कि वो प्रैक्टिकल और ईडी एग्जामिनेशन का फ़ी कलेक्ट करें। और सबसे देखिए बड़ी बात है यहाँ पे यहाँ पे आप जब देखेंगे तो उसके आगे ही जस्ट लिखा हुआ है time table for practical E D will be issued shortly. तो इसका मतलब किया जा रहा है कि इसका सेपरेट टाइम टेबल जल्दी जारी किया जाएगा, किनका, ईडी और प्रैक्टिकल के लिए डेट जल्दी जारी किया जाएगा। और देखिए जो अभी एग्जामिनेशंस होने थे आपके पच्चीस नवंबर से, उसके लिए भी एक इम्पॉर्टेंट यहाँ पे बात किया गया है। Further C B T fees payment date has been extend till बीस नवंबर दो हज़ार बाईस। तो आपका पेमेंट करने का डेट फिर एक्सटेंड किया गया था, उसके बाद फिर से मौका दिया गया है। तो जिनका भी सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन फ़ी पेमेंट नहीं हुआ था वो जल्दी से पेमेंट कर लें, उनके लिए डेट आपका ये बीस नवंबर दो हज़ार बाईस कर दिया गया है। फिर उसके आगे ही जस्ट आप देखेंगे तो C B T examination shall start tentatively from tenth December दो हज़ार बाईस ऑनवर्ड। तो आपका जो सी बी टी एग्जामिनेशन पच्चीस नवंबर से होने वाले थे, अब वो आपके यहाँ पे शिफ्ट हो गए हैं, दस दिसंबर दो हज़ार बाईस को आपका ये सी बी टी एग्जामिनेशन होगा। तो ये थे आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अटेंडेंस। तो यानी कि आप मिला जुला करके देखेंगे तो इस पी डी एफ में बात किया गया है फॉर्मेटिव असेसमेंट्स वगैरह के बारे में, जिनका अपलोड नहीं हुआ था अटेंडेंस और जिनका एग्जामिनेशन सप्लीमेंट्री लिस्ट में शो नहीं हो रहा था, उस रीजन्स के बारे में बात किया गया है, उनके लिए मौका दिया गया है। और आपका सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन फ़ी पेमेंट करने का भी डेट बढ़ा दिया गया बीस तक, और आपका ईडी प्रैक्टिकल्स का एग्जामिनेशन शेड्यूल जल्द ही जारी किया जाएगा, उसके लिए स्टेट डायरेक्टरेट को बोल दिया गया है कि आप फ़ी कलेक्ट करिए और फॉर्म वगैरह भरें। और आपका जो सी बी टी एग्जामिनेशन पच्चीस नवंबर से होना था उसको शिफ्ट करके दस नवंबर कर दिया गया है। तो ये आपके थोड़ा सा टाइम मिल गया। और जिन लोग भी रिमेनिंग बच्चे हैं जिनका आ, ये प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ था, आप अपने कॉलेज में जल्दी से कांटेक्ट करके ये सारा प्रोसेस करवा लें ताकि आप एग्जामिनेशन देने से वंचित ना हो सके और आप अपना प्रिपरेशन स्टार्ट रखें। आप कैसे प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन का, उसका मैंने वीडियो पहले ही अपलोड किया है, उस वीडियो को ज़रूर देखें, उसको फॉलो करें और अपने सी बी टी एग्जामिनेशन का तैयारी स्टार्ट कर दें। आपको इसी तरह के अपडेट देखने को मिलते रहते हैं। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.